Hey guys welcome to our channel आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो guys S B P U mains का एग्जाम हो चुका है और self given exam analysis video में आपको देने वाले हैं। तो देखिए एस बी पी यू की अगर बात करूँ तो एग्जाम जो रहा था मॉडरेट टू डिफिकल्ट एग्जाम था। सबसे पहले बात करते हैं रीजनिंग सेक्शन की। रीजनिंग सेक्शन के अंदर अटैम्प्ट की बात करें तो सोलह अटैम्प्ट जो हुए हैं मेरे तो उसमें क्या था कि रीजनिंग के अंदर पजल्स वगैरह थोड़े ईजी थे। यानी आप लोग मॉडरेट लेवल इसका बोल सकते हो कि आप लोग पजल्स वगैरह सफिशिएंट टाइम में बना सकते थे, इतना भी ज़्यादा हार्ड नहीं था। उसमें तीन क्वेश्चन जो थे वो सिलोजिज्म्स के थे और बाकी आपका पजल था, एक पजल आपका था जनवरी फरवरी वाला, यानी जो आपका मंथ वाइज पजल होता है, एक आपका डायरेक्शन वाला पजल था और उसके अलावा आपके कुछ डाटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन थे। डाटा सफिशिएंसी नहीं था, उसमें लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन आप लोगों के ऐड किए हुए थे। तो लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन थे आप लोगों के। बाकी पजल्स आप लोगों के लिए इजी थे, अगर अच्छी प्रैक्टिस आप लोगों की तो पजल आप लोग डेफिनेटली एस में बना सकते थे, इतना ज़्यादा हार्ड एस रीजनिंग नहीं था। बात करते हैं अब मैथ्स सेक्शन की। देखो मैथ्स के अंदर अगर मैं बात करूँ तो वन लाइनर क्वेश्चन थे आपके, क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू से क्वेश्चन थे। बाकी आपके कुछ क्वेश्चन डाटा सफिशिएंसी के थे, जिसमें ये पूछा गया था कि दोनों को मिलाकर बन जाएगा या एक से बन जाएगा, इस तरह के क्वेश्चन थे। तो मैथ्स का लेवल अगर बात करूँ तो अटैम्प्ट दस हुए मेरे मैथ्स में, तो लेवल जो था मैथ्स का वो कहीं ना कहीं आप लोग मॉडरेट टू हाई की तरफ जाएगा, यानी डीआई एक भी नहीं बना। डीआई ऐसा नहीं बोलेंगे कि बहुत ज़्यादा हार्ड डीआई थे, डीआई मॉडरेट लेवल के भी बोल सकते हैं, पर उनमें जो कंडीशन अप्लाई हो रही थी उनको समझना थोड़ा मुश्किल था। अगर वो कंडीशन आप लोग कहीं ना कहीं समझ जाते हो, जैसे एक डीआई उसमें था जिसमें कुछ कैंडिडेट वगैरह दिए रखे थे, यानी कंपनी कंपनी के अंदर तीन डिपार्टमेंट थे, दो कंपनी थी ए और बी। तो उसमें ये बोला गया था कि कुछ जैसे ओल्ड एम्प्लॉयज़ है, उसके बाद कुछ एम्प्लॉयज़ उसमें ऐड हो रही हैं, तो डायरेक्ट डेटा नहीं था उसमें ऐड का, उसमें भी घुमा फिरा के यानी एक्स मान के वाई मान के और ए का बी के साथ रिलेशन कर दिया, ए का एच आर डिपार्टमेंट, बी का एम के डिपार्टमेंट, इस तरह से रिले, रिलेट कर रहा था कहीं ना कहीं डी आई को, तो इसलिए वो कॉम्प्लिकेट बन गया था। इसके अलावा अगर अपने बात करें डी आई के अंदर तो आप लोगों का बाकी जो क्वेश्चन थे आपके अर्थमेटिक के क्वेश्चन थे, जो कि आपके डाटा सफिशिएंसी और क्यू वन क्यू टू में जो क्वेश्चन थे, नंबर सीरीज के क्वेश्चन था जिसमें ए और बी मिस किया हुआ था और उसके बाद पूरा का पूरा आप लोगों को एक नंबर सीरीज दिया था। उसमें जो पैटर्न चल रहा था नंबर सीरीज में वो इसमें था 106, 108, 111, इस तरह से आपकी संख्या थी। जो पैटर्न था उसमें वो था, अभी मेरे को पैटर्न याद नहीं आ रहा, पर जो ए था उस पर सौ आएगा और जो बी दे रखा था उस पर एक सौ चार आएगा, उसके बाद एक सौ छः, एक सौ आठ, एक सौ ग्यारह, इस तरह से आगे संख्या दे रखी थी। वो मैं आपको अगर कहीं ना कहीं मुझे याद रहा तो मैं आपको आने वाले सेशन जो अपने रहेंगे मैथ्स के और रीजनिंग के उनमें करवा दूंगा। इसके अलावा मैथ्स के अंदर किसी को अगर कुछ याद है तो आप लोग जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन करें। इसके बाद बात करें जीके सेक्शन की। जीके देखिए आप लोगों का इजी टू मॉडरेट था, कहीं ना कहीं मॉडरेट ही बोल लीजिए आप, इजी तो क्या बोलोगे, क्योंकि कुछ क्वेश्चन तो करने लायक थे, बाकी आ, कुछ क्वेश्चन थे जो तीन या चार स्टेटमेंट में दिए हुए थे। जैसे पीएम मित्रा स्कीम है तो उसका एक आपको पूरा क्वेश्चन पूछ लिया कि पीएम मित्रा स्कीम जो अभी लॉन्च हुई है उसके बारे में आगे पूछा कि कौन सा सही है इसमें कौन सा गलत है, यानी चार ऑप्शन दे दिए, बताओ अब कौन कौन से इस स्कीम से रिलेटेड सही है। तो इसके लिए आपको पीएम मित्रा जो स्कीम है तो उसमें सात जो टेक्सटाइल पार्क वगैरह बनने हैं तो कंप्लीट आपको उसका डेटा पता होना चाहिए। इसी तरह से आपका जो ये अपना अभी जो पीसीए का नया आ रहा है प्रॉम्प्ट एक्शन का, इसके बारे में चार स्टेटमेंट दे रखे थे कि ये कब से लागू होगा और इसका दायरा कहाँ तक है, कौन सा बैंक इसमें आ रहे हैं, तो ये वाला भी एक क्वेश्चन था। इसके अलावा एक क्वेश्चन था कि पीसीए के अंडर जो फॉरेन बैंक्स है वो नहीं आते, ये वाला भी क्वेश्चन अलग से था एक। इसके अलावा जो आपके क्वेश्चन थे पीएम मित्रा से, बाकी दिसंबर से, सितंबर से, नवंबर से, यहाँ से मोस्टली क्वेश्चन थे। बाकी आपका 2020 से भी एक क्वेश्चन था, एक या दो क्वेश्चन आउट ऑफ बॉक्स थे। एक क्वेश्चन आपका आईएमपीएस पे था जो अभी दो, दो लाख से बढ़ा के पाँच लाख उसके कर दिया गया पेमेंट है। एक जो अभी उत्तर प्रदेश के अंदर 47 रामसर साइट बना है कोई, तो क्वेश्चन इजी नहीं था वो, उस क्वेश्चन में तीन चार स्टेटमेंट दे रखे थे, उसमें पूछ रखा था ये सैंतालीसवां रामसर साइट है वो उनका सही था। बाकी इन्होंने पूछ लिया कि ये कौन से जिले में पड़ता है, कौन सी नदी के किनारे, ऐसे ऑप्शन दिए होते, कितना हेक्टर है उसका, तो वो सारी चीज़ें उसमें दे रखी थी, जो कि एक डिफिकल्ट लेवल बना देता है क्वेश्चन को कहीं ना कहीं। तो जीके इस हिसाब से आप लोग कहोगे तो मॉडरेट ही रहेगा जीके। उसके बाद अगर इंग्लिश सेक्शन की बात है, जीके में अटैम्प्ट इक्कीस अटैम्प्ट रहे हैं अपने। अगर बात करें इंग्लिश सेक्शन की, देखो इंग्लिश के अंदर जो पैसेज था कहीं ना कहीं ईजी बोल सकते हैं पैसेज को, क्योंकि आप लोग अगर अच्छी रीडिंग आपकी है तो आप पढ़ के उसको बना सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करूं तो एरर के क्वेश्चन थे, तो एरर भी ईजी नहीं थी वहाँ पे, क्योंकि एरर जो था उसमें दो स्टेटमेंट दे रखे थे और दो स्टेटमेंट से आपको चार पार्ट दिए हुए थे दोनों के अंदर। जैसे फर्स्ट स्टेटमेंट के अंदर चार पार्ट है कि ए बी सी डी में कौन सा रॉन्ग है, इसी हिसाब से सेकंड के अंदर पूछ लिया ए बी सी डी देके कौन सा रॉन्ग है, फिर दोनों के कंबाइंड ऑप्शन बनाए हुए थे कि कौन सा किसमें रॉन्ग है। इसके अलावा आपका जो मैच द कॉलम वाला क्वेश्चन होते हैं वो थे। इसके अलावा आपका एक वर्ड स्वैपिंग का क्वेश्चन था, जो भी अच्छा लेवल का क्वेश्चन था, पर अगर आपकी प्रैक्टिस है तो आप डेफिनेटली कर लोगे वर्ड स्वैपिंग भी। इसके अलावा आपके दो पैसेज थे। इसके अलावा आपका एक जो दिया हुआ था फिल इन द ब्लैंक्स था, पर उसमें क्या है कि जो ब्लैंक्स थे ना वो ब्लैंक्स नहीं थे, वहाँ पे कुछ चीज़ें थी, यानी उनको इंटरचेंज करना था कहीं के नए वर्ड के साथ कि ये वर्ड उसके पैसेज के हिसाब से सही बैठेगा, तो वो चीज़ वहाँ पे करनी थी। तो इंग्लिश का लेवल मॉडरेट ही लगा मुझे, तो इस हिसाब से अगर आपको कैसा लगा आप लोग अपना जरूर मेंशन करें। मेरे अटैम्प्ट है वो सोलह या सत्रह के लगभग है। उसके बाद अगर डिस्क्रिप्टिव सेक्शन की बात करें एस पी पी यू में, तो देखिए डिस्क्रिप्टिव के अंदर अगर मैं बात करूं तो दो क्वेश्चन थे उसके अंदर, एक ऐसे का क्वेश्चन था, एक आपका लेटर था। लेटर जो था वो एक तो था कि आप ब्रांच मैनेजर को लेटर को कि ब्रांच मैनेजर से जो कि प्रोनिंग प्रोग्राम आपका कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम के अकॉर्डिंग कुछ लेटर था उसमें बोल लिखना था आपको। और ऐसे था आपका कि जो एजुकेशन है इंडिया के अंदर उसका इकोनॉमी में क्या रोल है, तो ये वाला आपका जो ऐसे था। तो ओवरऑल अच्छा गया पेपर तो। बाकी डेफिनेटली देखते हैं रिजल्ट पे क्या होता है। और बाकी आज जो वॉइस वगैरह अगर कुछ आ रहा है तो उसमें माइक ऐड नहीं है मोबाइल में भी, तो उस वजह से आपको कुछ चीज़ें जो है वो स्पष्ट ना सुनाई दे या थोड़ा सा वॉइस अलग तरह का लगे, तो डेफिनेटली इसको मैनेज करना यार। बाकी पेपर का आप लोगों को कंप्लीट जो रिव्यू मैं दे चुका हूँ। अगर आपने भी एग्जाम दिए है S B P U mains का तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं और अपना अटैम्प्ट जरूर शेयर करें। बाकी रिजल्ट पे देखते हैं। और बाकी आपका I B P S P U का रिजल्ट डेफिनेटली जल्दी आने वाला है। इसके बाद आपका I B P S clerical का आने वाला है। तो ये दो बड़े एग्जाम भी, भी आगे हैं आप लोगों के। और जो जा रहे हैं अपने अब कुछ के साथ ये हुआ था कि उनका किन्हीं का कीबोर्ड नहीं चल रहा था तो उनके डिस्क्रिप्टिव में काफ़ी उनको दिक्कत आई। तो अगर आप IBPS PO में जा रहे हो तो ये आपके लिए सजेशन रहेगा कि अपने माउस कीबोर्ड जो है उनको आप लोग प्रॉपर तरीके से चेक करके रखें। जब भी आप एग्जाम में बैठते हो तो उस टाइम ही चेक कर लिया करो कि ये प्रॉपर तरह से वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे। पर डिस्क्रिप्टिव में बहुत से स्टूडेंट के साथ दिक्कत हुई। और एक और चीज़ तो आप लोगों को बता दूं कि जो आप लोगों का अगर कुछ को एंटर वाला दिक्कत आ रहा था, तो अगर आप लोग सिंगल स्पेस दोगे और उसके बाद एंटर दबाओगे तो वो आगे नहीं जाएगा। इसलिए आपको वर्ड के तुरंत बाद अगर एंटर प्रेस करोगे तो ही वो आगे जाएगा। तो ये भी दिक्कत वहाँ पे आ रही थी स्टूडेंट्स को सेंटर्स के अंदर। बाकी सेंटर्स टीसीएस के अंदर आ, आज तक आप लोगों को पता है कि नॉर्मल एग्जाम होते, अब उसमें जो वेबकैम वगैरह भी ऐड कर दिए गए हैं तो बहुत ज़्यादा स्टिक हो चुके हैं अब तो। तो आपका वेबकैम भी आपके ऊपर नज़र रखे रहेगा कि आप लोग क्या कर रहे हो ड्यूरिंग एग्जाम, क्या कुछ आपके मूवमेंट्स रहते हैं उनको रिकॉर्ड कर रहा होता है। तो आप लोग अपना एग्जाम डेफिनेटली अच्छे तरीके से दे। आने वाले एग्जाम्स के लिए आप सभी को शुभकामनाएं और डेफिनेटली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।